नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि इस तरह के हमारे LED को जलाने के लिए 12 Volt डीसी की ज़रूरत पड़ती है। जैसा कि मैं आपको सबसे पहले इसे टेस्ट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ मेरे पास यहाँ 12 Volt की battery है और इसे मैं 12 Volt से कनेक्ट कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो LED है वो 12 Volt से बहुत अच्छी तरह से जल रहा है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं 3.7 Volt की battery से इसे जलाना सिखाने वाला हूँ। जैसा कि सबसे पहले मैं यहाँ टेस्ट करके दिखा देता हूँ 3.7 से। तो यहाँ देखिए माइनस को लगाया और इधर मैंने प्लस को लगाया, लेकिन हमारा जो ये LED है वो बिल्कुल भी बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम इसे 3.7 Volt की battery से जलाने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, जिससे आप भी सीख सकें कि कैसे 3.7 Volt की battery से 12 Volt LED को जलाया जा सकता है। तो आइए देर न करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो अभी दोस्तों बात करते हैं कि कैसे इस 3.7 Volt की battery से 12 Volt LED को हम जला सकते हैं। तो भाई इसे जलाने के लिए आपको कुछ कंपोनेंट की ज़रूरत पड़ेगी। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारे कंपोनेंट को बता देता हूं। तो यहाँ आपको एक लेना होगा लाइन ड्राइवर, जो कि ये लाइन ड्राइवर आपको इस जो भी आपका पावर सप्लाई होता है, पावर सप्लाई के अंदर इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। ये आपको मार्केट में भी मिल जाता है। ये लाइन ड्राइवर ले लेना है। उसके बाद आपको ले लेना है एक ट्रांजिस्टर, जो कि मैंने यहाँ लिया है तेरह इक्यावन। आप इस तेरह इक्यावन की जगह टू एन तीस पचपन भी ले सकते हैं। यानी ये जो ट्रांजिस्टर होता है ये एक एन पी एन ट्रांजिस्टर होता है। तो एन पी एन ट्रांजिस्टर एक ले लेना है। उसके बाद आपको एक रेजिस्टेंस ले लेना है, जो कि 220 ओम से लेके आप वन किलो ओम तक का कोई भी रेजिस्टेंस ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ जो लिया है रेजिस्टेंस वो है हमारा 470 ओम। अब इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ आपका जो लाइन ड्राइवर होगा इसमें आपका चार लेग होता है। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं इसमें चार लेग होते हैं। तो आपको क्या करना है, एक वायर लेना है और वायर लेके इसके दो पॉइंट को आपस में शॉर्ट कर देना है। अभी दोस्तों हमने कुछ इस तरह का एक रेड वायर ले लिया है। अब इस रेड वायर से हमें क्या करना है, जो हमारा लाइन ड्राइवर है जिसे इसके चार लेग हैं, आप देख सकते हैं यहाँ चार लेग हैं। तो यहाँ आपका दो ये कंटिन्यूटी देता है और दो इधर का कंटिन्यूटी आपस में देता है। तो आपको क्या करना है, इससे लेके इसमें आपको इस वायर को यहाँ कनेक्ट कर देना है। जैसा कि यहाँ देख सकते हैं इस तरह से हमें यहाँ पे इसे कनेक्ट कर देना है। अभी दोस्तों वायर को हमें कुछ इस तरह से जोड़ लेने के बाद अब हमको लेना है ट्रांजिस्टर। तो मैंने यहाँ जो तेरह इक्यावन ट्रांजिस्टर लिया है, इस तेरह इक्यावन ट्रांजिस्टर जो हमारा ये एन पी एन ट्रांजिस्टर है, इसके जगह आप मैंने बताया तीस पचपन भी ले सकते हैं। तो इसका देखिए जो बनावट होता है, जब सामने आप इसको रखेंगे, जो इसका लिखावट होगा सामने करेंगे, तो इसके बाद यहाँ सबसे बाएं वाला जो लेग होता है वो होता है बेस, बीच वाला कलेक्टर होता है और सबसे लास्ट वाला ये इमीटर होता है। तो हमें क्या करना है, इसके बेस से हमें एक रेजिस्टेंस जोड़ना, जो मैंने रेजिस्टेंस यहाँ लिया है यहाँ पे हमने जो रेजिस्टेंस लिया है 470 ओम का, इसके बेस से हमें यहाँ कनेक्ट कर देना है। तो रेजिस्टेंस का लेग थोड़ा सा मैं छोटा कर ले रहा हूँ। दोस्तों रेजिस्टेंस को हमें कुछ इस तरह से ट्रांजिस्टर के बेस से यहाँ लाइन ड्राइवर की इस वाले पिन से हमें कनेक्ट कर देना है। अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो यहाँ देखिए अब आपको लेना है एक छोटा सा वायर जो कि हमें ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से यहाँ पे कनेक्ट करना है। तो यहाँ मैं ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पे कनेक्ट कर देता हूँ और इसका जो ये वाला भाग है, अब हमारा जो लाइन ड्राइवर का यहाँ देखिए एक पिन यहाँ खाली है, ये एक पिन जो खाली है इस वाले पिन से हमें इसे कनेक्ट कर देना है। अभी दोस्तों हमारा सर्किट बनके कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें इनपुट और आउटपुट के वायर हमें जोड़ने, बस ये छोटा सा सर्किट है जो आपका ये काम करेगा। तो यहाँ पे देखिए अभी हम जो LED स्ट्रिप को जलाना चाहते हैं तो इसका हमारा देखिए ये वाला प्लस है रेड वाला, और ये माइनस है। तो हमें क्या करना है, इसका जो प्लस वाला यानी रेड वाला वायर है, यहाँ हमने जहाँ ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से जहाँ पे वायर देखिए यहाँ पे ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से हमने जो वायर लाया है यहाँ पे इस वाले पिन पे हमें यहाँ LED का प्लस जोड़ देना है, ठीक है। तो यहाँ मैं LED का प्लस यहाँ फटाक से जोड़ देता हूँ। तो अभी दोस्तों यहाँ LED का प्लस हमने कुछ इस तरह से यहाँ पे जोड़ दिया, यानी जहाँ हमारा ट्रांजिस्टर का कलेक्टर जुड़ा हुआ है वहाँ हमने LED के प्लस को जोड़ दिया। अब यहाँ LED का जो माइनस है इसके साथ हम एक और माइनस वायर को कनेक्ट कर दे रहे हैं। देखिए एक ब्लैक वायर को और हम यहाँ लपेट लेंगे। अब यहाँ लपेट लेने के बाद थोड़ा सा सोल्डर यहाँ लगा लेते हैं क्योंकि इसे हमें सोल्डिंग करना है। तो देखिए हमारा ये प्लस वाला जो हो गया ये इनपुट वायर होगा और LED का भी आउटपुट हो जाएगा। तो इसे हमें जोड़ना है इस ट्रांजिस्टर के इमीटर से, ठीक है। इस ट्रांजिस्टर के इमीटर से हमें इन दोनों वायर जो हमने लपेटे हैं इन्हें आपस में देखिए इस तरह से यहाँ पे जोड़ देना है। तो अभी दोस्तों हमारा जो माइनस है इस तरह से यहाँ पे ट्रांजिस्टर के इमीटर से कनेक्ट हो चुका है। अब देखिए यहाँ हमारा जो आउटपुट हो गया LED और इनपुट हमारा ये माइनस हो गया और ये प्लस हो गया। तो इस प्लस के साथ मैं एक छोटा सा स्विच यहाँ कनेक्ट कर देता हूँ। अब यहाँ स्विच कनेक्ट हो गया। अब देखिए क्या करना है, यहाँ स्विच हमारा सही से नहीं कनेक्ट है। देखिए अब हमारा स्विच कनेक्ट हो गया। अब ये हमारा इनपुट हो गया प्लस और माइनस। तो यहाँ हमें 3.7 Volt की battery को कनेक्ट करना है। तो ये रहा मेरे पास 3.7 Volt की battery. तो इसका जो प्लस है इस स्विच के साथ कनेक्ट है और माइनस जो है यहाँ डायरेक्ट है। तो अभी हमारा स्विच बंद है तो हम स्विच को ऑन कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं जो हमारा LED है यहाँ पे बिल्कुल सही तरीके से जल रहा है। भाई इसमें मैं दूसरा battery जोड़ देता हूँ कि इसमें सोल्डिंग नहीं हुआ है, मेरे पास दूसरा सोल्डर लगा हुआ battery है, मैं इससे भी इसे टेस्ट करके दिखा देता हूँ। और इसमें इस, इस वा, दोनों वायर को मैं प्लस और माइनस को सोल्ड कर देता हूँ। तो अभी मैंने दूसरा बैटरी यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है, चूँकि इसमें सोल्डिंग लगा हुआ था। तो अब मैं थोड़ा लाइट बुझा के और इसकी लाइट आपको जला के दिखाता हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने लाइट को बुझा दिया है और अब हम इसकी रोशनी आपको दिखा देख सकते हैं आप कि हमारी जो 3.7 Volt की बैटरी से हमारी 12 Volt की LED स्ट्रिप बिल्कुल अच्छी तरह से जल रही है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आप 3.7 Volt की बैटरी से 12 Volt LED स्ट्रिप को बड़े आराम से जला सकते हैं। बहुत बहुत छोटा सा सर्किट है, आप इजीली इसको बना सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।